नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel पे। मैं विकास कुमार। दोस्तों, SketchUp 2022 का लेटेस्ट वर्जन जो है लॉन्च हो चुका है। ये इकतीस जनवरी को लॉन्च हो चुका था, लेकिन इसका जो है सेटअप फाइल है जो हमें आज ही उपलब्ध हुई है। ठीक है गाइज, तो मैंने उसको इंस्टॉल कर लिया है अपने पीसी में SketchUp 2022 को, Sketchup Pro 2022। सो गाइज, यदि आप भी SketchUp 2022 को डाउनलोड करना चाहते हैं और इंस्टॉल करना चाहते हैं पीसी में, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है फाइल का, तो आप डायरेक्ट वहाँ से लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसे ही आप फाइल को डाउनलोड करेंगे, वो एक रार फाइल होगी, उसको एक्सट्रैक्ट करना होगा। उसका पासवर्ड होगा वन टू थ्री, या मैं पासवर्ड डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। तो उसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद उसके अंदर आपको एक रीड मी फाइल मिलेगी, एक टेक्स्ट फाइल, आपको उसको ध्यान से रीड कर लेना है और उसके अंदर इंस्ट्रक्शन पढ़ के आप आसानी से इसको इंस्टॉल अपने पीसी में कर पाओगे। तो मैंने कर लिया है, आप भी वहाँ से डाउनलोड करके अपने पीसी में SketchUp 2022 को इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके गाइज, तो आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे SketchUp 2022 के अंदर जो नए फीचर्स हैं उनका क्या काम है और वो जो नए फीचर ऐड हुए हैं उनका हमें कुछ बेनिफिट भी है या नहीं है। ओके गाइज, ओके गाइज, जैसा कि आप डिस्प्ले पे देख पा रहे हैं तो यहाँ है मेरे पास SketchUp 2022 latest version. मैं आपको दिखा भी देता हूँ, आप यहाँ ऊपर भी पढ़ सकते हैं Sketchup Pro 2022, या आप यहाँ पे हेल्प में जाके अबाउट में जाके यहाँ पे आप देख सकते हैं Sketchup Pro वर्जन मैंने 64 बिट डाउनलोड किया है, 22 लेटेस्ट वर्जन है। ये 31 जनवरी को लॉन्च हुआ था, लेकिन ये ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है हमें इसका डेमो वर्जन ही मिलेगा। तो मैंने लिंक दिया जो डिस्क्रिप्शन में, वहाँ आपको इसका प्रो वर्जन मिल जाएगा और आप वहाँ से आसानी से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं अपने पीसी में। ओके गाइस, तो चलिए देखते हैं इसके अंदर नया क्या आया है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे राइट क्लिक करके लार्ज टूल सेट यहाँ पे ऑन कर लेते हैं, ठीक है, जो ये हमारा साइड में। तो देखते हैं यहाँ पे आपको सबसे पहले में जैसे ही हमारा यहाँ पे एक सेलेक्ट टूल होता था, मैं यदि कुछ यहाँ पे बनाना होगा ताकि मैं आपको समझा सकूँ साथ में आपको कि जो नए फीचर ऐड हुए हैं उनका काम क्या है। मान लीजिए मैं यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ, दो तीन कुछ भी, ठीक है गाइज। तो इस तरह से मैं दो तीन ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। मान लीजिए हमारे पास ये तीन चार ऑब्जेक्ट हैं, ठीक है। तो सबसे पहले टूल का मैं आपको यूज़ बता देता हूँ। इसमें सबसे पहले जो नया टूल आपको देखने को मिला है, यहाँ पे Lasso सेलेक्ट का टूल ऐड हुआ है नया। देखिए पहले हमें यहाँ पे सिर्फ एक सेलेक्ट का टूल मिलता था जिससे हम किसी भी चीज़ को, किसी भी सरफेस को सेलेक्ट कर सकते थे। तो सभी को पता है सेलेक्ट टूल का क्या काम होता है, किसी भी सॉफ्टवेयर में हो सेलेक्ट टूल का एक ही काम होता है। तो हमें यहाँ पे एक नया टूल देखने को मिला है, Lasso, Lasso या लेजो, जो भी आप इसको बोलना चाहें, लेजो सेलेक्ट। जैसा ही इसने दिखाया है इसके अंदर इसका काम क्या है तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसकी हेल्प से क्या है, हम एक इस तरह से जितने भी एरिया को कवर करेंगे उतने ही एरिया को हम सेलेक्ट कर पाएंगे। पहले क्या होता था, मान लीजिए मुझे ये चीज़ें एक साथ सेलेक्ट करनी है, वैसे तो इसमें कुछ नया तो मेरे को लगा नहीं, लेकिन पता नहीं इन्होंने ये फीचर क्यों दिया है, क्या सोच के दिया है। लेकिन पहले भी यदि हम सेलेक्ट टूल में यदि इस तरह से सेलेक्ट कर सकते थे, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। यदि मान लीजिए ये तीनों सेलेक्ट करने हैं तो मैं इन तीनों को भी इस तरह से आसानी से सेलेक्ट कर सकता था, तो इस टूल से भी ये काम हो जाता था। लेकिन इन्होंने ये नया दिया है तो हो सकता है इसका कहीं आगे चल के यूज़ हो। जैसे यहाँ भी ये देखिए राइट साइड में आप देख सकते हैं इंस्ट्रक्शन भी ये दिखाता है कि इसका यूज़ किस तरह से करना है। ये देखिए, यानी कि हम इसको एक फ्री सेलेक्ट टूल बोल सकते हैं। यानी कि ये, ये देखिए इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं हम इसको, या इस पूरे एरिया को, ये दोनों सेलेक्ट हो गए, या इस एरिया को, ठीक है। तो ये काम है इस टूल का। अब आप मुझे कमेंट में बताना कि ये काम तो हम इससे भी कर सकते थे, मुझे नहीं लगता इसमें कुछ अलग है। ये देखिए इससे भी तो ये आसानी से हो ही जाता है, सेलेक्ट टूल से भी, ये देखिए। लेकिन इन्होंने दिया है तो कुछ तो इसका यूज़ होगा, हो सकता है फ्यूचर में कुछ ऐसे हम प्रोजेक्ट करें जिसमें इसका यूज़ हो, कुछ स्पेसिफाई हमें एक थोड़ा सा एरिया इस तरह से सेलेक्ट करना हो और वो हम सेलेक्ट कर पाएँ। तो एक तो इसके अंदर ये नया जो टूल आपको देखने को मिलेगा, इसे आप Lasso टूल या लेजो टूल जो आप इसको बोलना चाहें, ठीक है। तो दूसरा जो इसके अंदर नया फीचर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे सबसे ऊपर आपको Search SketchUp का यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको, ठीक है। अब इसका क्या यूज़ है ये मैं आपको बता देता हूँ, बिल्कुल ही सिंपल यूज़ है। और मैं कहता हूँ ये भी बस इन्होंने एक तिगड़मबाजी ही की है, इसका मेरे को ज़्यादा कुछ लगा नहीं यूज़। हाँ, जो बिगनर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा यूज़ इसका, लेकिन आपको यदि पहले से SketchUp आता है और SketchUp शॉर्ट की जो शॉर्टकट की होती हैं, जैसे हम लाइन टूल के लिए एल प्रेस करते हैं कीबोर्ड से, देखिए एल प्रेस करेंगे तो लाइन टूल आ जाएगा, ठीक है। ओ प्रेस करेंगे तो और भी टूल आ जाएगा। यदि हमें पहले से शॉर्टकट की का पता है तो हमारे लिए इस टूल का ज़्यादा यूज़ नहीं है। हाँ, लेकिन बिगनर्स के लिए बहुत ही अच्छा है। मान लीजिए आप बिगनर्स हैं, आपको नहीं पता कि कोई टूल कहाँ से ओपन होगा, तो वो आपके लिए है। मान लीजिए आपको लाइन टूल लेना है तो आपको सिंपली यहाँ पे लाइन Search करना है, L I N E line, ठीक है। तो यहाँ पे आपको Search करके आपको दे देगा, ठीक है। हिडन लाइन यानी कि लाइन के नेम से जो भी ऑब्जेक्ट हैं इसमें वो टूल्स हैं जो आपको दिखाई देता है, तो आप यहाँ से डायरेक्ट इसको सेलेक्ट करके टूल को यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। सेकंड, Search का ही काम इसका, यदि और कोई और टूल आपको Search करना है, जैसे रेक्टेंगल Search करना, आर प्रेस करेंगे, ठीक है, आर से जितने भी इसके अंदर ऑप्शन होंगे वो आ जाएंगे, जैसे R A C T rect, x ray है, जैसे आर्क है, रेक्टेंगल है, ये देखिए आर से जितने भी टूल्स हैं इसमें रोटेट रेक्टेंगल है, ठीक है। तो ये यूज़ है Search टूल का, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा Search टूल का यूज़ क्या है, ओके।
तो एक इसके अंदर ये नया ऑप्शन ऐड हुआ है SketchUp 2022 के अंदर, यानी कि ये आपको यहाँ पे एक Search टूल मिलता है जहाँ पे आप कुछ भी Search कर सकते हैं। जैसे टेप मेजर टूल है, टी ए पी टेप लिखेंगे तो यहाँ पे ये देखिए टेप मेजर टूल, ठीक है, टैग, यानी कि टी यानी जो भी आप इसके अंदर वर्ड टाइप करोगे उन वर्ड से रिलेटेड जो भी इसके अंदर टूल्स या ऑप्शन होंगे वो डायरेक्ट आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। यानी कि ये एक शॉर्टकट है, डायरेक्ट आपको टूल्स के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। ओके गाइस, तो ये थे कुछ नए फीचर्स जो ऐड हुए हैं SketchUp 2022 के अंदर। जैसे ये Search बार है, Lasso टूल है, ठीक है, और ये जो टैग का ऑप्शन है। बाकी कुछ और ऑप्शन भी जो ऐड हुए होंगे मुझे जैसे ही पता चलता रहेगा तो मैं आपको बताता रहूँगा नेक्स्ट किसी ट्यूटोरियल वीडियो के दौरान, ठीक है। तो फिलहाल ये आज का एक छोटा सा इंट्रो वीडियो था SketchUp 2022 के बारे में। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, और यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं SketchUp 2022 तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ पे जाइए और क्लिक करके डायरेक्ट जैसे ही आप क्लिक करोगे डायरेक्ट आपका डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। और वहाँ पे मैंने फाइल का पासवर्ड भी दिया है, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और आप पहले इसको इंस्टॉल कर लीजिए अपने पीसी में SketchUp 2022 को। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट जो है ट्यूटोरियल वीडियो होगा वो हम जल्द ही बनाएंगे SketchUp 2022 के अंदर। ओके गाइज, तो जाते जाते फाइनली मैं आपको शॉर्टकट की बता देता हूँ। जैसे कि हमारा यहाँ पे Search टूल है, यहाँ पे आप यदि कीबोर्ड से शिफ्ट प्लस एस प्रेस करोगे तो ये यहाँ शॉर्टकट की है Search टूल की। देखिए शिफ्ट प्रेस करनी है कीबोर्ड से और उसके बाद एस, तो यहाँ पे आपको Search टूल यहाँ पे मिल जाएगा, जहाँ पे आप कुछ भी जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ओ आर किया मैंने तो ऑर्बिट, ठीक है। तो ये दो तीन टूल्स हैं जो ऐड हुए हैं नए SketchUp 2022 के अंदर, दो तीन फीचर जो नए ऐड हुए हैं। ओके गाइज, तो आज के लिए इतना ही। ये छोटा सा वीडियो था एक SketchUp 2022 के इंट्रो के ऊपर। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। तो नेक्स्ट किसी ट्यूटोरियल वीडियो में आप लोगों से फिर मुलाकात होगी दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।